नमस्कार, क्या आपका वीर्य या फिर शुक्र धातु जो स्पर्म है वो बहुत पतला है, बहुत कम मात्रा में निकलता है और निकलते समय जब भी शुक्र धातु या वीर्य निकलता है आपको बहुत ज़्यादा दर्द होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है। आप में से ऐसे लोग जो बोलते हैं कि जब भी हम संबंध बनाते हैं, रिलेशन बनाते हैं या फिर सेक्स करते हैं या फिर हमारा जब भी शुक्र धातु निकलता है उसके बाद बहुत ज़्यादा थकान, कमजोरी, चिड़चिड़ापन, बेचैनी ऐसे लगता है, ऐसे लगता है बस लंबे समय तक सोए रहो। अगर आपको इस तरह की समस्या है तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो समस्या होती क्यों है और उसके लिए क्या-क्या इलाज आयुर्वेद में बोला है। पूरी जानकारी इस वीडियो में। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का dr arun mishra इस चैनल पे, जहां हम बात करते हैं वाजी कारण जो सेक्सुअल डिसऑर्डर्स है उसके बारे में और जो लाइफस्टाइल रिलेटेड बीमारियां होती हैं। आज का टॉपिक है जो वात के कारण जो वीर्य खराब होता है या फिर शुक्र धातु खराब होती है। देखिए वात है क्या, हम सभी जानते हैं आयुर्वेद में तीन दोष होते हैं, वात, पित्त, कफ। ओके, अब ये वात, पित्त, कफ जहां जहां जाएंगे नेचुरली तो ये आपके शरीर को बैलेंस रखते हैं, ठीक रखते हैं, आपको नॉर्मल जो काम है करने देते हैं। अगर ये किसी कारण से बिगड़ गए तो क्या होगा, जैसे जिस धातु में ये जाएगा वहां पर रोग करेगा। तो सात धातुएं होती हैं शरीर में, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। इन सातों धातुओं में से जिस धातु में ये दोष जाएंगे वहां के रोग पैदा होंगे। तो आज हम बात कर रहे हैं अगर ये वायु जो वात होता है वो आपके शुक्र धातु के अंदर चला जाएगा तो क्या-क्या सिम्टम्स करेगा। इसके बारे में चरक चिकित्सा स्थान चैप्टर नंबर तीस में चरक जी ने कुछ चीज़ें लिखी हैं। वो सबसे पहले बोलते हैं कि जब भी वायु जो वात है वो आपके अगर शुक्र धातु में चला जाएगा तो आपका जो शुक्र है या वीर्य है उसको पतला कर देगा, बहुत ही एकदम पतला सा, उसकी मात्रा बहुत थोड़ी सी कर देगा। तो ऐसे लोग जो बोलते हैं कि जब भी शुक्र धातु निकलते एकदम थोड़ा सा, कुछ चार छः बूंद जितना, इतना कम निकलता है और एकदम पतला पानी जैसा निकलता है, ठीक। और एक खास चीज़ आपको देखने मिलेगी कि जब शुक्र आपको निकलेगा उस टाइम पे आपको पेन बहुत होगा, कमर के आसपास दर्द होगा, वृषण जो आपके टेस्टिस का एरिया है वहाँ पे, या जो आपका लिंग है वहाँ पे, पेनिस है वहाँ पर पेन होगा, तो उन सारे जगहों पर पेन होगा। फीमेल्स में क्या होगा कि वो बोलेंगे हमें कमर दर्द हो रहा है, घुटना दर्द हो रहा है, जो वेजाइनल एरिया है वहाँ पे ड्राइनेस हो रही है, वहाँ पे हमें बहुत पेन होता है। इस तरह की तकलीफ होगी अगर आपके शरीर में वायु बढ़ के शुक्र धातु में चला जाएगा। तो सबसे पहले कारण ये वायु इतना बढ़ता क्यों है, तो उसके कुछ कारण बताते हुए चरक जी सबसे पहली चीज़ बोलते हैं, ऐसे लोग जो वायु को बढ़ाने वाले काम करते हैं उनके शरीर में वात बढ़ेगा। अब वायु को कौन सी चीज़ें बढ़ाती हैं?
बहुत ज़्यादा उपवास करना। ऐसे लोग जो बोलते हैं फास्टिंग अच्छा है, तो फास्टिंग के नाम पे ज़बरदस्ती उपवास किए जा रहे हैं, भूख लगती है फिर भी खाते नहीं, सोलह सोलह घंटे अठारह अठारह घंटे फास्टिंग। फास्टिंग अच्छी है, पर अगर आपका शरीर वायु वाला है, पहले ही दुबला पतला कमज़ोर है, तो ऐसे टाइम पे अगर आप ज़बरदस्ती उपवास करेंगे, वाटर फास्टिंग करने की कोशिश करेंगे, आपका वायु बढ़ के शुक्र धातु खराब कर देगा। सेकंड कारण वो बोलते हैं ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा रूखा सूखा खाना पसंद करते हैं, जिनको बहुत ज़्यादा मतलब रूखी चीज़ें पसंद है, कि तेल से बिल्कुल जिनको नफरत है। आपने ऐसे लोग देखे होंगे जो शरीर में कभी ज़िंदगी में तेल नहीं लगाते, तेल शब्द सुनते उनको नफरत होती है। या जिनको बहुत ज़्यादा कच्चा खाने में इंटरेस्ट है, बहुत ज़्यादा स्प्राउटेड खाने में इंटरेस्ट है, बहुत केवल उबला हुआ, तो तेल से जिनकी दुश्मनी है, ऐसे लोगों के शरीर में वायु बढ़ता है। फिर जो लोग वेगों को धारण करते हैं, वेगों को धारण करना मतलब नेचुरली आपको यूरिन लगा है, लैट्रिन लगा है, गैसेस लगी है, भूख, नींद, प्यास, ये सब नेचुरल चीज़ें हैं। इन चीज़ों को जो लोग ज़बरदस्ती दबाने का काम करते हैं कि नहीं अभी भूख लगी है बट अभी मीटिंग है या मेरे को कहीं जाना है, मुझे कुछ काम करना है, तो मैं अभी खाना नहीं खाऊंगा, बाद में खा लूँगा। तो जब भूख लगी है नहीं खाते, जब भूख नहीं है तब खाते हैं, जब नींद लगी है सोते नहीं, जब नींद नहीं आ रही ज़बरदस्ती सोने की कोशिश करते हैं। ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, आपके शरीर में वायु बढ़ाने का काम करती हैं। और जो बहुत ज़्यादा कठोर खाते हैं कि बहुत सूखा, कि भुना हुआ सींग दाना, मूंगफली, भुना हुआ चना, ठीक, ऐसे रूखे सूखे आइटम खाना। और ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, बहुत हैवी सामान उठाते हैं, बहुत ज़्यादा जिम वर्कआउट, अति व्यायाम, कि कुछ तो कुछ एक्सरसाइज का जिनको बोलते हैं ना एक्सरसाइज फ्रीक है, कि व्यायाम अच्छा है 45 मिनट, एक घंटा, डेढ़ घंटा आपके शरीर के हिसाब से, पर शरीर की कैपेसिटी है 30 मिनट व्यायाम करने की। ये भाई लगे हैं दो दो घंटा मोटिवेशन देख के, आज आज तो मैं आग लगा दूंगा, ये कर दूंगा, बस गो हार्ड और गो होम टाइप की जिनकी फिलोसफी है। और लास्ट वो कारण बोलते हैं कि ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा मात्रा में शरीर से शुक्र धातु को निकालते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा चौदह चौदह सोलह साल की एज होती है, नया नया यंग एज में शुक्र धातु बनना चालू होती है, कहीं से पॉर्न एडिक्शन की आदत पड़ जाती है या सेक्स स्टोरीज पढ़ना चालू कर देते हैं और शुरू हो जाते हैं मास्टरबेशन करना दिन में दो दो तीन तीन चार चार बार, या शादी जब जिनकी नई नई शादी होती है उसके बाद दिन में दो बार तीन बार चार बार, और बहुत कम टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा ही शुक्र धातु को निकाल निकाल देते हैं। तो ऐसे सारे लोगों के शरीर में क्या होता है, वात बढ़ता है। ये वात क्या है, तो वात क्या है, रूक्ष है, लघु है, शीत है, खर, ऐसे उसके गुण है कि हवा क्या है, रूखी है, हल्की है, ठीक। ये हवा जब शुक्र धातु में जाएगी तो क्या होगा, शुक्र धातु क्या है, गुरु है, नेचर में भारी है, चिकना है, ठीक है, ऐसे उसके गुण बोले हैं। तो ये वायु उस शुक्र धातु को जाकर सुखा देगी, तो सुखाने के कारण आपका शुक्र कम हो जाएगा, निकलते समय आपको पेन होगा और एकदम पतला सा शुक्र होगा।
समझ में आया? वायु बढ़ाने वाली चीज़ें आप करोगे। खास करके ऐसे लोग जो रात में जागने का काम करते हैं, ये भी एक कारण है कि जो प्रॉपर नींद नहीं लेते, कि भाई सोना चाहिए छः से आठ घंटा एक प्रॉपर नींद चाहिए, तो जिनको सोने के लिए टाइम नहीं है, रात को एक एक बजे तक काम कर रहे हैं, फिर सुबह पाँच बजे उठ के फिर कोई चीज़ में लग गए, तो जो बोलते हैं ना हमारा दिमाग शांत नहीं हो सकता, ऐसे सारे लोगों के शरीर में क्या होता है, वात बढ़ के शुक्र धातु को सुखा देता है। तो करना क्या चाहिए? तो चरक जी ने अपने चिकित्सा स्थान के चैप्टर नंबर तीस में इतने सारे कारण बताने के बाद वो बोलते हैं कि भाई आपके शरीर में वायु बढ़ा है, सबसे पहले बस्ती नाम का ट्रीटमेंट करके लो। मैंने मिश्र वेदा इस चैनल पे यूट्यूब पे एक वीडियो डाला था, बस्ती बाप ऑफ the all treatments, उसमें बताया था कि बस्ती मतलब जहाँ से आपका पेट साफ होता है वहाँ से तेल और वहाँ से जो आयुर्वेदिक औषधियों को पका के काढ़े बनाए जाते हैं उनकी बस्ती लेना। फिर से मैं बोला वाटर एनीमा या पानी वाले एनीमा की नहीं, वो तो और वायु बढ़ाने का काम करेगा। यहाँ पर हम तेल और काढ़ों की बात कर रहे हैं, ठीक। तो वो बस्ती बोलते हैं कि इस वात के लिए, अब वात क्या रहे, वात का तो एक तो मेन एरिया है नाभि के नीचे, ठीक। हम सभी के शरीर में वात पित्त कफ होता है, तो वात पित्त कफ में जो वात का एरिया है वो नाभि के नीचे का एरिया है। तो नाभि के नीचे के एरिया में आपका हमारा जेनाइटल ऑर्गन कहाँ आता है, नाभि के नीचे के एरिया में। तो वात के एरिए पे अगर वायु आकर बढ़ गया, एरिया वात का है और क्या बढ़ गया, वात, डबल वात, तो इसको निकालने के लिए सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट है बस्ती चिकित्सा। तो आपके नज़दीक में जो भी पंचकर्म सेंटर है, जो भी आयुर्वेदिक हॉस्पिटल है, आयुर्वेदिक क्लिनिक है, वहाँ पर जाइए और आठ दिन का एक योग बस्ती नाम का ट्रीटमेंट होता है, वो आप एक ट्रीटमेंट करा के लीजिए। इतना क्लियर पहले ये करना चाहिए आपको। फिर अपनी डाइट में ऐसी चीज़ें लानी चाहिए जो वायु को कम करने में मदद करती हैं, जैसे कि तिल तेल एक कमाल की औषधि है वायु को कम करने की। तो आप क्या कर सकते हैं, रोज़ खाना खाने के पहले एक चम्मच तिल का तेल सुबह शाम लगभग तीस पच्चीस से चालीस दिन के लिए एक एक चम्मच तिल तेल आप ले सकते हैं। ये वायु को कम करेगा, बहुत अच्छा है। अपने खाने में ऐसी चीज़ें इंट्रोड्यूस कीजिए जो नेचर में चिकनी होगी और गर्म होगी। वायु क्या है, रूखा है, सूखा हुआ है और ठंडा है, तो ये सूखे और ठंडेपन का ट्रीटमेंट क्या रहेगा, चिकना और गर्म आइटम। तो दही एक कमाल का आइटम है जो कि शुक्र धातु को बढ़ाने का काम करता है, वायु को ठीक करने का काम करता है। दही नेचर में खट्टा होता है, तो ऐसे लोग जो बोलते हैं कि हमारे पेट में गैस फंसी रहती है और उस गैस के कारण कई बार हमें नाइट फॉल हो जाने की तकलीफ़ होती है, या वो गैस जब तक निकलती नहीं हमें तब तक जो हमारा जेनाइटल एरिया है वहाँ पे तकलीफ़ बनी हुई रहती है। लेडीज़ बोलती हैं नाभि के नीचे बहुत भारीपन लगता है, बहुत दर्द होता है, क्रैम्प्स होते हैं। मेल्स बोलते हैं कि उनको वहाँ पे जब भी, भी रिलेशन बनाते हैं या शुक्र निकलता है तो पेन बहुत होता है। तो दही हफ्ते में दो से तीन बार खाने में खाना बहुत, आप खाने में इंट्रोड्यूस कीजिए, बहुत अच्छा है। इसी के साथ एक और औषधि जो बहुत अच्छा काम करती है वो है एरंड मूल। एरंड मूल मतलब जो अपना कैस्टर होता है, उसकी जड़ें मिलती है, कोई भी आयुर्वेदिक शॉप में आपको मिल जाएगी। तो दो ग्राम एरंड मूल को लेकर 100 एम एल दूध 100 एम एल पानी में डालकर उबालकर सुबह खाली पेट अगर लिया जाएगा, ठीक है, 25 से 25 दिन के आसपास या 21 दिन के आसपास, तो भी एक अच्छा खासा वायु को अनुलोमन करेगा, शुक्र धातु बढ़ाने का काम करेगा, उसकी ताकत बढ़ाने का काम करेगा। फिर और कुछ औषधियाँ जो इसमें बहुत अच्छा काम करेगी, जैसे कि प्याज, प्याज का रस अपने खाने में इंट्रोड्यूस कीजिए। प्याज, कांदा जिसको हम महाराष्ट्र में बोलते हैं ओनियन, तो ये जो प्याज जो है ये भी एक अच्छा खासा वात कम करने वाला, शुक्र पे काम करने वाली औषधि है, वो इंट्रोड्यूस करना चाहिए। प्याज का रस यूज़ कर सकते हैं, प्याज का भजिया खाने में यूज़ कर सकते हैं, या प्याज को पीस के दही मिला के रायते के तौर पे खाने में यूज़ कर सकते हैं। ये एक बेनिफिशियल आपके लिए रहेगा। मेडिसिन में अश्वगंधा जैसी जो मेडिसिन है, जो नेचर में स्निग्ध है, चिकनी है और वायु को कम करती है, चिकनी और गर्म है, वायु पे काम करेगी, वो बहुत अच्छा है। उड़द की खीर खाना ऐसे में जिनके शुक्र धातु वायु के कारण खराब है, बहुत अच्छा काम करेगी। ये सारी चीज़ें कब ज़्यादा फायदा देंगी? जब आप बस्ती कर लिए रहोगे नज़दीकी पंचकर्म सेंटर में, तो ज़्यादा फास्ट रिजल्ट आपको देखने मिलेगा। तो आप क्या कर सकते हैं, जो उड़द होता है, उड़द ले लीजिए 20 से 25 ग्राम, उसको दो चम्मच घी डाल के पहले भून लीजिए, फिर 200 सौ एम एल दूध, 200 एम एल पानी डाल के जैसे खीर बनाते हो, थोड़ा काजू बादाम वादाम डाल के, वैसे खीर बना के शाम को खाना न खाकर केवल ये खीर खा सकते हैं, तो उस वायु को कम करने में अच्छा खासा आपको मदद मिलेगा। कुछ और औषधियाँ मिलती है, जैसे कि नरसिंह रसायन जैसी औषधियाँ, जो एक चम्मच खाना खाने के पहले अगर सुबह शाम लेते हैं तो भी उसका फ़ायदा देखने मिलेगा। जो आपका प्राइवेट पार्ट या फिर जेनाइटल एरिया या नाभि के नीचे रोज़ शरीर में तिल तेल की मालिश करना आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। लेडीज़ जो महिलाएं हैं उनको अगर रिलेशन या फिर सेक्सुअल एक्टिविटी के बाद बहुत ज़्यादा पेन होता है और वायु बढ़ा हुआ है, जो जो कारण बोले इस वीडियो में उसके कारण, कॉटन ले लो, कॉटन को उसमें ऑयल में डुबाओ तिल तेल में, और जो ऐसा योनि द्वार होता है वहाँ पे थोड़ा सा कॉटन बाहर रहे, ऐसा ऑयल रख के थोड़ी देर के लिए 10-15 मिनट के लेट जाओ, इसको हम आयुर्वेद में पीचू बोलते हैं, और 10 मिनट बाद उस ऑयल को निकाल दो। तो जिनको वेजाइनल ड्राइनेस की या फिर जिनका योनि द्वार बहुत सूख जाता है और उसके कारण संबंध बनाने में पेन होता है, उसमें आराम मिलेगा। जो मेल्स हैं, पुरुष हैं, वो क्या कर सकते हैं, इसी तेल के तेल से रोज़ स्नान से पहले 2 से 5 मिनट के लिए आप वहाँ पे मालिश कर सकते हैं, ये वायु का अनुलोमन करने का काम करेगा। और जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छी है, वो औषधियों में जो स्वर्ण भस्म जैसी जो दवाइयाँ हैं, जो कि हमारे शुक्र के अंदर भी गोल्ड के पार्टिकल्स होते हैं, तो डायरेक्ट शुक्र धातु को नरिशमेंट करने का काम करती है। तो 1 पिंच या 125 एम जी जो स्वर्ण भस्म होता है वो, और 1/4 चम्मच अश्वगंधा पाउडर, ये मिलाकर खाना खाने के पहले ले सकते हैं। या अभ्रक भस्म जो सहस्त्रपुटी या शतपुटी मिलती है, वो आप अपने नज़दीकी जो डॉक्टर होंगे उनसे पूछ कर ले सकते हैं। तो इतने सारे उपाय हैं, और आयुर्वेद में तो हजारों औषधियाँ हैं, वो सारी चीज़ें आप कर सकते हो, बट उनके फ़ायदे आपको कब मिलेंगे? नंबर एक, जिस कारण से आपका वायु बढ़ रहा है, जो आपको बताया वो बंद करने हैं।
बस्ती नाम का पंचकर्म का ट्रीटमेंट करना है, उससे अच्छा खासा आराम मिलेगा। और उसके बाद ओरल जो जो आपको औषधियाँ बोली हैं डाइट में, मेडिसिन में, वो आप फॉलो करेंगे तो ये जो वायु बढ़ के आपका जो शुक्र धातु खराब हो गया है और उसके कारण गर्भ धारण नहीं हो रहा है, या एक बार संबंध बनाने के बाद बहुत ज़्यादा थकान, कमजोरी, दर्द ये सब होता है, उनसे आपको रिलीफ देखने मिलेगा। तो ये तो था वात के कारण अगर आपका वीर्य या फिर शुक्र धातु खराब हो जाएगी तो क्या-क्या आपके शरीर में होगा। अगले आने वाले वीडियो में हम पित्त के कारण अगर वीर्य खराब होगा तो उसमें क्या-क्या लक्षण बोले गए हैं और कफ के कारण जो होंगी उस पर बात करेंगे। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आप क्या इंप्रूवमेंट चाहते हैं और किस तरह के टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।